जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। ओटीटी प्लेटफॉर्म के अस्तित्व में आने के बाद से एक चीज़ जो बहुत सटीक तरीके से क्लियर हो गई है, वो ये है कि भाई आपको कंटेंट हमेशा अच्छा मिलता रहेगा। प्लेटफॉर्म्स इतने ज़्यादा हो चुके हैं कि कहीं ना कहीं आपको अच्छा कंटेंट मिल ही जाएगा। तो अब ऐसे में सबसे बड़ा सवाल ये आ जाता है कि भाई बॉलीवुड इससे कब सीखेगा? लेकिन इसका जवाब हम लोग फिर कभी देंगे, क्योंकि आज हम लोग जिस बारे में बात करने वाले हैं वो टॉपिक मुझे बहुत पसंद है। scam 1992 हर्षद मेहता का जो पूरा का पूरा एक शो आया था, उस शो ने तहलका मचा दिया था। लोगों को वो कहानी इतनी पसंद आई थी कि मतलब sony liv जिस ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज हुआ था, उस ओटीटी प्लेटफॉर्म की व्यूअरशिप बढ़ गई थी, सब्सक्राइबर बेस बढ़ गया था। लेकिन जब वो शो खत्म हुआ तो दिमाग में एक सवाल ये था कि भाई अब क्या, इतनी अच्छी एक वेब सीरीज आई और वो यूं ही ख़त्म हो जाएगी? तो भैया इसका ही जवाब आ चुका है एक और scam के नाम पे, मतलब इस बार आने वाला scam 2003। डायरेक्टर हंसल मेहता ने अपनी popular web series scam 1992 the Harshad Mehta story की सक्सेस के बाद अब इतिहास के एक दूसरे बड़े scam की कहानी पर पर्दे पर लाने की अनाउंसमेंट कर दी। इस बात की जानकारी हंसल मेहता ने खुद सोशल मीडिया पर एक वीडियो फैंस के साथ शेयर करते हुए दी। इस वीडियो में scam फ्रेंचाइजी के दूसरे सीजन के टाइटल अनाउंसमेंट कर दी गई है। मेकर्स ने इस वेब सीरीज का नाम दिया है scam 2003 द तेलगी स्टोरी। साथ ही इस सीरीज के लीड एक्टर के नाम का भी खुलासा कर दिया गया है। हंसल मेहता ने टाइटल अनाउंसमेंट वीडियो शेयर कर कैप्शन में लिखा कि तेलगी मिल गया है। अब्दुल तेलगी के रूप में बेहद प्रभावशाली गगनदेव रियाय को पेश किया जाएगा। scam 2003 ये वीडियो सोशल मीडिया पर काफी वायरल हो रहा है। फैंस comment कर रहे हैं कि हमें scam 2003 द तेलगी स्टोरी का बेसब्री से इंतजार है। अगर हम बात करें scam 2003 द तेलगी स्टोरी के बारे में तो इसको अप्लॉज एंटरटेनमेंट द्वारा प्रोड्यूस किया जाएगा। इस वेब सीरीज को हंसल मेहता और तुषार हीरानंदानी डायरेक्ट करेंगे। अनुभवी थिएटर आर्टिस्ट गगनदेव रियार इस सीरीज में Abdul Karim Telgi का किरदार निभाएंगे। वहीं scam 1992 में प्रतीक गांधी ने दलाल स्ट्रीट के बिग बुल हर्षद मेहता के किरदार को निभाया था, जिसे लोगों ने काफ़ी पसंद किया था। ये वेब सीरीज कर्नाटका के खानापुर में पैदा हुए एक फ्रूट सेलर Abdul Karim Telgi के जीवन पर और भारत में सबसे सरल घोटालों में से एक के पीछे के मास्टरमाइंड बनने के उनके सफ़र को दिखाती है। कई राज्यों में फैले इस घोटाले ने पूरे देश को झकझोर कर रख दिया था। Abdul Karim Telgi stamp paper घोटाले का मास्टरमाइंड भी था। वेब सीरीज scam 2003 को पत्रकार संजय सिंह द्वारा लिखित हिंदी किताब रिपोर्टर्स की डायरी से अडेप्ट किया गया है, जिन्होंने इस घोटाले के समय पर ब्रेक किया था। scam 2003 को ओटीटी प्लेटफॉर्म sony liv पर स्ट्रीम किया जाएगा। और ये मामला भी कोई छोटा-मोटा मामला नहीं है, मतलब अपने समय का एक बहुत बड़ा केस रहा था। मतलब हम अगर आज की जनरेशन की बात करें तो उन सभी ने तेलगी scam के बारे में ज़रूर सुना होगा। और ऐसे scam को चुनकर पब्लिक के सामने लेके आना ये अपने आप में काफ़ी ज़्यादा रोमांचित होने वाला है, रोमांचित करने वाला है, क्योंकि जिस तरीके से ये स्कैम्स होते हैं वो स्कैम्स हमारे आंखों के सामने हो रहे होते हैं, लेकिन उसके बाद भी हमको समझ में नहीं आता। मेरे स्टूडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।